हेलो वेलकम, मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे class 8 का जो चैप्टर नंबर 12 है इसका introduction. मतलब कि इस वीडियो में मैं इस चैप्टर को शुरू कर रहा हूं जहां पे मैं इस चैप्टर की बिल्कुल बेसिक बातें आपको बताऊंगा। जो प्रश्न है प्रश्नावली के वो हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर देखो जो चैप्टर है इसका नाम क्या है, ghatank aur ghat. तो सबसे पहले हमें समझना है घातांक क्या है, घात क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, मान लो मैं कुछ इस तरह से लिखता हूँ, ठीक है, यहाँ पे पाँच और इसके सर पे छोटा सा लिखता हूँ दो, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर इस पूरे को हम घात बोलते हैं, ठीक है ना। इस पूरे को हम क्या बोलते हैं, इस पूरे को हम बोलते हैं घात। इसको क्या पढ़ा जाता है, इसको पढ़ा जाता है पाँच की घात दो, ठीक है। इसको क्या पढ़ा जाएगा, पाँच की घात दो, ठीक। अब यहाँ पर देखो जो सर पे इसके दो लिखा हुआ है ये छोटा सा, इसको बोला जाता है घातांक, ठीक है। तो आपको घात और घातांक में अंतर समझ में आया होगा। जो घातांक है वो सिर्फ इस दो को बोल रहे हैं, जबकि जो घात है वो पांच के सर पे दो जो लिखा हुआ है इस पूरे को घात बोल रहे हैं। इस पूरे को क्या बोलेंगे, ऐसे लिखने को घात बोला जाता है। और जो इसके सर पे लिखा होता है वो घातांक होता है, और जो नीचे लिखा हुआ है यानी कि पांच, वो आधार है, ठीक है। वो क्या है, आधार है, ठीक। मतलब कि अगर यहाँ पे लिखा गया है पाँच के सर पे दो, तो इसको हम पढ़ेंगे पाँच की घात दो। अगर आपसे कोई पूछेगा इसमें घातांक क्या है तो आप बताओगे दो घातांक है। अगर आपसे कोई पूछेगा इसमें आधार क्या है तो आप बताओगे का आधार है, ठीक है। और आपसे घात पूछेंगे तो मतलब घात इस पूरे को बोल रहे हैं, ठीक है ना। घात इस पूरे एक्सप्रेशन को, ऐसा लिखने को हम घात बोलते हैं, ठीक है। तो घातांक, आधार और घात, ये तीनों चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखो हमारे पास घातांक के कुछ नियम हैं, तो हमें वो पहले सीखना है ताकि हम प्रश्नों को कर सकें, ठीक। तो पहले आप ये समझ लो कि अगर, अगर यहाँ पर पाँच की घात दो लिखा गया है, ठीक है, मतलब इसका घातांक दो है और आधार पाँच है, तो घातांक बताता क्या है? घातांक बताता है कि जो आधार है, जैसे यहाँ पे आधार क्या है पाँच, उसको आधार से ही उतनी बार गुणा करो जितना उसके सर पे लिखा हुआ है घातांक। घातांक कितना लिखा हुआ है दो, आधार क्या है पाँच, तो पाँच के सर पे दो लिखने का मतलब है पाँच को पाँच से दो बार गुणा करो, ठीक है। पहली बात तो आपको ये पता होनी चाहिए कि घातांक हमें ये बताता है कि जो आधार है उसको उससे उतनी बार गुणा कर दो जितना घातांक लिखा गया है। कहने का मतलब है यहाँ पाँच को पाँच से गुणा करोगे तो पच्चीस आएगा। अब मान लो अगर पाँच के सर पे तीन लिखा गया होता तो इसका ये मतलब था कि पाँच को, यानी जो आधार है पाँच, ठीक है ना, यहाँ पे आधार पाँच है, घातांक तीन है, इस पूरे ऐसे लिखने को हम घात बोलते हैं। तो यहाँ पर जो पाँच है उसको पाँच से तीन बार गुणा कर दो, ये मतलब है इसके सर पे तीन लिखने का, ठीक है, एक दो तीन, तीन बार हमने गुणा कर दिया, ठीक है। तो पाँच की घात तीन कितना होता है, पाँच की घात तीन एक सौ पच्चीस, ठीक। यहाँ पर तीन घातांक है और पाँच आधार है, यहाँ पर दो घातांक है और पाँच आधार है, ठीक है। आपको ये बातें अगर समझ में आ गई हैं, ठीक, तो अब कुछ नियम देखो यहाँ पर। पहला नियम जो है जो बहुत ज़्यादा यूज होता है, ठीक है, जो सवाल में यूज होगा वो ये है, वो है ए की घात m है और अगर इसको आप गुणा कर रहे हो ए की घात n से, तो इसका जो उत्तर आता है वो बराबर होता है ए की घात m जमा n से। यहाँ पर देखने वाली बात क्या है कि आधार जो है a है, यहाँ पर भी आधार a है, मतलब यहाँ पर दोनों के जो आधार हैं, दोनों का जो आधार है वो एक जैसे हैं, ठीक है, जो आधार हैं वो एक जैसे हैं। तो ये फॉर्मूला आपको तभी लगाना है जब आधार समान हो, एक जैसे हैं या समान है, कुछ भी बोल लो, ठीक है। कहने का मतलब देखो, अब इस फॉर्मूले पे प्रश्न कैसे आएगा, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा पाँच की घात छः, ठीक है, इसको गुणा किया पाँच की घात चार से, तो क्या यहाँ पर आधार एक जैसे हैं, यहाँ पे पाँच है, यहाँ पर भी कितना है, पाँच है, तो हम कहेंगे हाँ भाई आधार एक जैसे हैं, तो हम ये फॉर्मूला यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये कितने के बराबर होगा, ये बराबर होगा, देखो यहाँ पर ए था, यहाँ पर ए, तो यहाँ पर भी ए आया, ठीक है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे पाँच, यहाँ पे पाँच, तो यहाँ पे पाँच आएगा। इसके सर पे जो था, इसके सर पे जो था, दोनों को जोड़ दिया, तो यहाँ पर इसके सर पे जो है, इसके सर पे जो है, दोनों को जोड़ दो, ठीक है, तो कितना आंसर आ जाएगा, पाँच की घात दस, ठीक। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात फिर से बोल रहा हूँ क्या है कि जो आधार है वो दोनों बराबर होने चाहिए, एक समान होने चाहिए या एक जैसे होने चाहिए, तभी आप ये फॉर्मूला लगाओगे। मतलब अगर आपसे कोई पूछ ले पाँच की घात छः गुणा में छः की घात सात, तो क्या आप सात और छः जोड़ोगे? आप बोलोगे नहीं। क्यों नहीं जोड़ोगे? ये एक जैसे नहीं है, ठीक है। यहाँ पाँच है तो यहाँ छः है, आप दोबारा देखो, यहाँ पे पाँच है, यहाँ छः है, तो यहाँ पे ये फॉर्मूला नहीं लगेगा। ये फॉर्मूला आपको तभी लगाना है जब नीचे वाली चीज़ एक जैसी हो, ठीक है, मतलब आधार एक जैसा हो। तो ये पहला फॉर्मूला आप याद रखना, बहुत काम आता है, ठीक है। इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा जो दूसरा फॉर्मूला हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं वो क्या है वो देख लो। दूसरा फॉर्मूला जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो है ए की घात m को अगर भाग कर दिया जाए ए की घात n से, तो इसका उत्तर आता है ए की घात m में से n घटा दो।
ठीक है, बिल्कुल इसका उल्टा। देखो यहाँ गुणा था तो यहाँ पे गुणा का उल्टा भाग हो गया, तो यहाँ पे जमा था तो जमा का उल्टा घटा हो गया। ठीक, कहने का मतलब है यहाँ पर भी आधार एक जैसे होने चाहिए, याद रखना इस बात को। जैसे यहाँ पे पाँच की घात छः था, अगर हम इसको भाग करें, ठीक है, पाँच की घात चार से, तब क्या उत्तर आएगा? तब उत्तर आएगा पाँच की घात छः जो थी, घातांक जो छः था, छः में से जो चार है वो घटा दो, तो पाँच में से छः में से चार गया, कितना बचा? दो बचा। ठीक है, तो इस तरह से ये दोनों फॉर्मूले यूज होंगे। इसके अलावा इसके अलावा हमारे पास जो अगला फॉर्मूला है वो ये है। ठीक है, अगर ए की घात m है और फिर इसकी घात एक और चीज़ है कोई n मान लो, तो यहाँ पे हम लिखते हैं ए की घात एम एन। यहाँ पे एम एन का क्या मतलब है? यहाँ पे एम एन का मतलब है कि भाई इसका देखो ये मतलब है, ए की घात को एम से गुणा कर रहे हो एन को। ठीक है, यहाँ पे एम और एन चिपका के मतलब लिखने का है कि ये दोनों गुणा हो रहे हैं। ठीक है, ये बात आप याद रखना। जैसे जैसे मान लो मैं यहाँ पे लिखता हूँ पाँच की घात दो और फिर इसके सर पे दोबारा से तीन लिख देता हूँ, तो इसको लिखने का मतलब है कि इसको मैं लिख सकता हूँ पाँच की घात दो गुणा तीन। क्या लिख सकता हूँ? दो गुणा तीन, यानी कि पाँच की घात छः। ठीक है, यहाँ पे चिपकाने का मतलब गुणा था, तो यहाँ पे हम गुणा करेंगे। ठीक, तो आपको ये तीसरा फॉर्मूला भी समझ में आ गया होगा। ठीक है, आपको याद रखना है कि ये सब फॉर्मूले तब लगाए जा रहे हैं जब एक कंडीशन है हमारे पास कि जो a है वो जीरो के बराबर नहीं है, इस कंडीशन को याद रखना। ठीक है, a जो है वो शून्य नहीं होना चाहिए यहाँ पे। ठीक है, अब आ जाओ यहाँ पे। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, इसके बाद देखो यहाँ पर मान लो जो अगला फॉर्मूला हमारे पास है वो है a, ठीक है, और इसकी घात अगर जीरो हो जाए तब कितना होगा, तब इसका आंसर आएगा एक। ठीक है, अब इस फॉर्मूले को समझाता हूँ कैसे। देखो जैसे कि इस फॉर्मूले के लिए मान लो अगर पाँच की घात शून्य हो जाए उत्तर आएगा एक। ठीक है, दस की घात शून्य हो जाए, आंख बंद करके उत्तर लिखो एक, एक हज़ार की घात शून्य हो जाए, ठीक है, आंख बंद करके उत्तर एक, एक बटे चार इसकी घात शून्य हो जाए, आंख बंद करके उत्तर एक। ठीक है, बस ए जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ भी है जीरो के अलावा उसकी घात अगर जीरो है, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर सर पे जीरो लिखा हुआ है, पाँच की घात जीरो, दस की घात जीरो, एक बटे चार की घात जीरो, हज़ार की घात जीरो, सबको कितना आएगा आंसर, सबका एक आएगा। ठीक, ये भी आपको समझ में आ गया। अब देखो इसके बाद, इसके बाद जो हमें अगली चीज़ समझनी है वो कुछ कुछ इसके जैसी दिखती है लेकिन है नहीं। क्या है, देखो यहाँ पर मैंने लिखा, यहाँ पर मैंने लिखा ए की घात m गुणा में b की घात m, अब देखो, ठीक है, इसमें क्या खास बात है, देखो यहाँ पर था कि आधार एक जैसा था, ठीक है, आधार एक जैसा था, ऊपर वाली चीजें अलग अलग थी। यहाँ पर क्या है, घातांक एक जैसे हैं जबकि आधार अलग अलग है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, घातांक एक जैसे हैं और आधार अलग अलग हैं। जब ऐसा हो, ठीक है, जब ऐसा हो तो इसका उत्तर जो आता है, ठीक है, यहाँ लाइन खींच देता हूँ, ठीक है, जब ऐसा हो तो इसका उत्तर आता है कि भाई ए बी, यहाँ पर जो घातांक आएगा वो एम रहेगा, मतलब ए बी की घात एम, ठीक है। अब यहाँ पर ए बी लिखने का मतलब आप समझ जाना कि ए बी चिपका के लिखा है, मतलब ए गुणा बी की घात एम, ऐसा कुछ लिखा गया है, ठीक है, दोनों चीजें सेम है। तो यहाँ पर देखो, अब अगर इस पे मैं बताऊं आपको एक छोटी सी बात, तो जैसे कि मान लो आपके पास है, ठीक है, आपके पास है दो की घात चार और गुणा हो रहा है तीन की घात चार से, ठीक है। तब जैसे यहाँ पे आप जोड़ रहे थे, यहाँ घातांकों को जोड़ोगे नहीं, बस दो और तीन को गुणा करोगे, दो गुणा तीन, घातांक वही रहेगा, चार और चार आठ नहीं करोगे। यहाँ पे m जमा m दो एम नहीं हुआ है, ठीक है, m था तो m ही आया है, तो यहाँ पे चार चार था तो चार ही आएगा, ये गुणा हो जाएंगे दो तिया छः, छः की घात चार, ठीक है। तो ये नियम भी आपको पता होना चाहिए। अगला नियम क्या है हमारे पास, देखो अगला नियम क्या है हमारे पास, ठीक है, जो घातांकों के नियम में अगला नियम है वो क्या है, वो है कि अगर आपके पास a की घात मान लो ऋणात्मक है तो इसको आप उल्टा कर सकते हो, इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक समझो, ठीक है, तो एक को ऊपर ले जाओ, एक को ऊपर ले जाओ, ठीक है, यानी कि एक बटे में ए लिखो, अब इसकी घात प्लस बन जाएगी, मतलब पॉजिटिव बन जाएगी, यहाँ ऋणात्मक थी यहाँ धनात्मक आ गई, ठीक है, माइनस एम से एम बन गया, ठीक। याद रखना यहाँ पे जब घात ऋणात्मक है वो प्लस बन रहा है, अगर यहीं पे, ठीक है, नंबर ही माइनस होता तो वो प्लस नहीं बनता। मेरे कहने का मतलब है, जैसे मान लो अगर आपके पास दो की घात माइनस पाँच है तो ये हो जाएगा एक बटे दो की घात पाँच, ये माइनस पाँच से पाँच बन जाएगा, ये ठीक है, बट ये मत समझ लेना कि अगर माइनस दो की घात मान लो माइनस पाँच है तो ये एक बटे प्लस दो नहीं बनेगा, यहाँ प्लस नहीं आएगा तब, ठीक है, ये आधार का निशान तो वही रहता है, ये यही रहेगा, लेकिन जो घात है उसका निशान बदल जाएगा, ठीक है, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है, आधार का निशान वही रहता है, याद रखना, ठीक। तो यहाँ पर, यहाँ पर ठीक है, अगर आपको ये भी समझ में आ गया तो इसी का भाई आप समझ सकते हो कि अगर हमारे पास a बटे में b है और उसकी घात माइनस एम लिखी हुई है तो इसको उल्टा कर दो, b ऊपर ले जाओ, a नीचे ले आओ, इसकी घात माइनस एम से प्लस एम बना दो। मैंने क्या बोला, a ऊपर था a नीचे गया, b नीचे था b ऊपर गया, माइनस से ये प्लस बन जाएगा। जैसे, जैसे समझो यहाँ पर दो बटे में तीन की घात समझो माइनस चार लिखा हुआ है, तो इसको आप लिख सकते हो तीन बटे दो की घात प्लस चार।
ठीक है, इसको उल्टा कर दिया, दो नीचे तीन ऊपर, ठीक। तो अगर आपको ये सारी बातें समझ में आई हैं, अब हमें एक और फॉर्मूला देख लेना है बस, ठीक है। फॉर्मूला देखो जो आखिरी बच गया वो क्या है, अगर हमारे पास कुछ ऐसा है कि ए की घात m नीचे है b की घात m, ठीक, मतलब कि फिर से इस बार डिवाइड हो रहा है लेकिन घातांक एक जैसे हैं, आधार अलग अलग हैं। यही चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ए की घात m divide b की घात m, ठीक है ना, वो एक ही बात है, चाहे आप ऐसे डिवाइड लिखो चाहे ऐसे लिखो, ठीक। तो इसका उत्तर क्या आएगा, इसका उत्तर क्या आएगा, इसका उत्तर आएगा ए और बी को पहले भाग कर लो और उनकी घात m लगा दो, ठीक है। यहाँ पर डिवाइड है तो m में से हम घटाना मत, क्योंकि आधार अलग अलग है, अगर आधार एक जैसे होते तब घटाते, ठीक है। कहने का मतलब इसी को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, देखो ए की घात m divide by, ठीक है, बी की घात m कितने के बराबर होगा, पहले भाग करेंगे ए और बी को, फिर उनकी घात m लगा देंगे, ठीक है। ये जो चीज़ है और ये जो चीज़ है दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। ये इस वाले से अलग कैसे हैं आपको दिख गया होगा, यहाँ पर आधार एक जैसे हैं लेकिन यहाँ पे आधार अलग अलग हैं, घातें एक जैसी हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें अगर आपको समझ में आई हैं, ठीक है, तो जब हम अगली वीडियो में प्रश्नावली के प्रश्न शुरू करेंगे तो आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो अगली वीडियो में मैं इसके प्रश्न बनाऊंगा। इस वीडियो में इतना ही, आपको बस ये सारे नियम बताने थे, घातांक, घात और ये क्या बोलते हैं आधार क्या होता है ये बताना था। तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। Thanks for watching.